माइंडसेट गेम, मतलब आपके सब्सक्राइब ज़्यादा है वीडियो अच्छा होगा, सब्सक्राइब कम है वीडियो अच्छा नहीं होगा। ओ बंधु केमन आछो सबाई, unitex में आपका स्वागत है, मैं हूं परवेज। तो आज हम लोग यूट्यूब में देखिएगा कि बहुत सारे चैनल में सब्सक्राइबर देख नहीं पाते आप लोग, मतलब कि Subscribe hide कैसे करते वो आज इस वीडियो में हम लोग पूरे डिटेल्स में जानेंगे और देखेंगे। मतलब कि Subscribe hide करना कोई मतलब कि बात नहीं है, लेकिन ये जो पूरा सेटअप है ना यूट्यूब का, वो पूरा माइंडसेट गेम है। मतलब कि आप सोच भी नहीं सकते कैसे कि आग, आप आपके अगर चैनल में सब्सक्राइब ज़्यादा है तो लोग समझते हैं, समझते हैं कि इन, इनके चैनल में सब्सक्राइब ज़्यादा है, मतलब कि ये जो भी जो भी इंफॉर्मेशन देते हैं वो सही देते हैं, ठीक है। इस तरह से लोगों का माइंड सेट हो जाता है। और जिन लोगों के मतलब कि नया क्रिएटर्स है उनके वीडियो मतलब कि चैनल में सब्सक्राइबर कम होते हैं तो वो सब्सक्राइब देख के वो लोग समझ लेते हैं कि इनका कंटेंट अच्छा नहीं होता है, इनका जो इन्फॉर्मेशन है वो ठीक ठाक नहीं होता है, इसलिए वो लोग वीडियो भी कम देखते हैं उन लोगों का जिन लोगों का सब्सक्राइब कम है। तो इसीलिए सब्सक्राइब नए क्रिएटर्स जो है उन लोगों को Subscribe hide करना चाहिए, मतलब कि चाहिए, मतलब कि चाहिए, क्योंकि अगर मैंने पहले ही बोला कि ये जो पूरा सेट है माइंड सेट गेम, मतलब आपके सब्सक्राइब ज़्यादा है वीडियो अच्छा होगा, सब्सक्राइब कम है वीडियो अच्छा नहीं होगा। तो इसीलिए Subscribe hide करना है। तो हाइड कैसे करेंगे, यूट्यूब के चैनल में आपका सब्सक्राइब कैसे हाइड करेंगे, वो पूरा डिटेल्स में आज लोग हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए देखते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे।
फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ओपन करना है क्रोम ब्राउज़र। आप पीसी, लैपटॉप या फिर मोबाइल से जहाँ से कर रहे हो कर रहे हो, तो यहाँ से आपको क्रोम ब्राउज़र में सर्च करना है studio dot YouTube dot com. Search करने के बाद यहाँ पे आपका एक पेज ओपन होकर आएगा। यहाँ से आपको कंटिन्यू टू स्टूडियो करना है, ठीक है। कर देने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको डेस्कटॉप मोड कर लेना है। तो चलिए मैं डेस्कटॉप मोड कर लेता हूँ। डेस्कटॉप मोड करने के बाद नीचे यहाँ पे आप देखिए सेटिंग का ऑप्शन है। चलिए मैं यहाँ पे आपको टिक करके दिखा देता हूँ। सेटिंग यहाँ पे है, तो यहाँ पे देखिए सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक पेज ओपन होके आएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो चलिए मैं सेटिंग पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ पे आ गया। तो ये बहुत सारे ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ से आपको सेकंड वाला ऑप्शन चूज़ करना है, मतलब कि आप सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आपका बहुत सारा ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन में चैनल देखिए आ गया सेटिंग। सेटिंग के सेकंड वाले ऑप्शन में आएगा चैनल। तो चलिए मैं इसको आपको एक बार जूम करके दिखा देता हूँ जहाँ पे आपको जाना है, ठीक है। तो सेटिंग में जाने के बाद आपको चले जाना है नीचे सेकंड वाले ऑप्शन में जहाँ पे चैनल लिखा हुआ है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देखिए इसको जूम कर देता हूँ। चैनल में आपको क्लिक करना है।
चैनल में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा basic setting, advance basic information, advance setting. तो यहाँ पे आपको देखिए जूम करके दिखा देता हूँ, एडवांस सेटिंग में आपको जाना है। तो एडवांस सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको, चलिए यहाँ पे भी मैं इसको जूम करके दिखा देता हूँ, लिखा हुआ है सब्सक्राइब काउंट। तो यहाँ पे आप देखिए सब्सक्राइब काउंट के नीचे एक बॉक्स किया हुआ है, तो यहाँ पे आपको करना है टिक अनटिक। अगर आप यहाँ पे टिक कर देते हो तो आपका सब्सक्राइब दिखेगा, अगर इसको आप अनटिक करके सेव कर देते हो तो आपका सब्सक्राइब नहीं दिखेगा। तो चलिए मेरा subscribe hide किया हुआ है तो मैं इसको अनटिक करके छोड़ देता हूँ। और अगर यहाँ पे आपका टिक किया हुआ है और आप subscribe hide करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको अनटिक करके सेव कर लेना है, ठीक है। तो ये पूरा हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको फिर से एक, एक बार आपको पूरा पहले से बता देता हूँ। पहले आपको क्रोम ब्राउज़र में जाना है, सर्च करना है studio dot YouTube dot com. करने के बाद आपको डेस्कटॉप मोड कर लेना है। देन नीचे सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपका जो पेज ओपन होकर आएगा, यहाँ से आपको सेकंड वाला ऑप्शन चैनल का ऑप्शन जो है यहाँ पे उसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एडवांस सेटिंग, एडवांस सेटिंग के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे है सब्सक्राइब काउंट, तो यहाँ पे आपको टिक या अनटिक करना है, तो फिर आपका सब्सक्राइब जो है हाइड हो जाएगा। इसको अनटिक करके सेव करना है तो subscribe hide हो जाएगा।
तो दोस्तों इस तरह से आप अगर करते हो तो आपका यूट्यूब चैनल का सब्सक्राइबर जो है वो कोई भी देख नहीं पाएंगे, मतलब subscribe hide हो जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस आप फॉलो कीजिए तो आपका subscribe hide हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, नीचे कमेंट कर दीजिएगा और हमारे जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।